सप्त धातु के बारे में जानते हुए हम आ पहुंचे हैं आखिरी और सातवीं धातु यानी कि shukra dhatu के बारे में। शुक्र, स्पर्म या सीमन, इसके ये तीन तरह के नाम समझ लीजिए, या अंग्रेजी में hindi में जो भी कहा जाए तो ये सभी एक ही चीज़ है। तो shukra dhatu हमारे शरीर में किस प्रकार से कार्य करती है, क्या इसका हमारे शरीर में महत्व होता है, कहाँ इसका स्थान होता है, किस प्रकार से शरीर का ये पोषण करती है और इसके घटने या बढ़ने से शरीर में क्या क्या समस्याएं उत्पन्न होती हैं, आज ये सभी जानकारी इस वीडियो के अंदर। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सादर प्रणाम, मैं विशाल एक बार पुनः स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल sanatan marg पर। शुक्र, शरीर का ऐसा कोई स्थान नहीं जहां पर शुक्र व्याप्त ना रहता हो। महर्षि चरक का ऐसा कहना है या सभी आयुर्वेदाचार्यों का ऐसा कहना है। शरीर का ऐसा कोई अंग नहीं है जहां पर shukra dhatu आपका स्पर्म ना रहता हो, वो हर जगह विद्यमान रहता है। वो ऐसा कहते हैं कि जिस प्रकार से दूध के अंदर घृत होता है, घी होता है, छुपा होता है, आपको दूध में घी नहीं दिखेगा जब तक उसको दही जमा के मथेंगे नहीं, अलग नहीं होगा मक्खन, फिर मक्खन को गर्म करेंगे तब जाके घृत निकलेगा, लेकिन था तो उसी दूध में ना। तो जिस प्रकार से पूरे दूध में घृत छुपा होता है, ठीक इसी प्रकार से संपूर्ण शरीर में शुक्र व्याप्त होता है। और शुक्र जो है पूरे शरीर को बल देता है, बल प्रदान करता है। जैसे कि पिछली वीडियो मैंने बताया था मज्जा वाले में, बोन मैरो वाले में, कि शरीर को बल प्रदान करने वाली दो ही धातुएं होती हैं, मांस हड्डी ये सब बल नहीं प्रदान करती हैं, बल सिर्फ बोन मैरो यानी कि मज्जा और शुक्र धातु प्रदान करती है। तो ठीक इसी प्रकार से पूरे शरीर में ये व्याप्त होती है और एक एक अंग को जो बल प्रदान का, फोर्स लगाने का, पावर लगाने का जो काम होता है वो शुक्र धातु का ही अधीन होता है। शुक्र धातु ही बल प्रदान करती है शरीर को, तभी शरीर कोई कार्य कर पाता है। तो जिस प्रकार से दूध के अंदर घृत होता है और गन्ने के अंदर गुड़ होता है, ठीक इसी प्रकार से संपूर्ण शरीर में शुक्र व्याप्त होता है। और Ayurveda ऐसा कहता है कि इसका जो स्वरूप है यानी कि इसकी जो टेक्सचर दिखाई देता है आपको, वो ऐसा होता है जैसा आपने स्फटिक का पत्थर देखा होगा। स्फटिक एक प्रकार का पत्थर है जिससे विशेषकर शिवलिंग इत्यादि बनाई जाती है। आपने कई शिवलिंग देखे होंगे, काफ़ी चमकदार वाइट कलर के, शीशे नुमा सफ़ेद कलर के चमकते हुए दिखते होंगे, तो वो स्फटिक के पत्थर से बने होते हैं। तो जो शुक्र का कलर है ठीक कुछ वैसा ही बताया गया है Ayurveda के अंदर। श्वेत वर्ण का है, स्फटिक के समान है, स्निग्ध है यानी कि चिकना है और तरल है, लिक्विड के फॉर्म में है। और दूसरा ऐसा कहा गया है कि ये मधुर है, मीठा है, साथ ही साथ इसका जो गंध है, गंध यानी कि जो स्मेल है, मधु के समान है। मधु यानी कि शहद की जो गंध आती है, इसके अंदर भी कुछ वैसी स्मेल होती है, यानी कि जो शुद्ध शुक्र होगा उसके बारे में ये वर्णन बताया गया है। जो बहुत अच्छे टेक्सचर का, बहुत अच्छी क्वालिटी का शुक्र होगा, जिसकी सप्त धातुएं पूरी पुष्ट होंगी, जो त्रिदोष जो होगा जिसका बिल्कुल सम अवस्था में होगा, वात पित्त कफ बिल्कुल सम होगा, तो जिसके अंदर जो शुक्र का निर्माण होगा उसके बारे में ये बताया गया है कि स्फटिक के समान है, मधुर है, स्निग्ध है और मधु के गंध वाला है यानी कि शहद के गंध वाला है। इसकी जो उत्पत्ति है मज्जा धातु के अणुभाग पर जब शुक्र धातु अग्नि कार्य करती है तब जाकर होती है। और इसका जो निर्माण माना गया है वृषण में माना गया, यानी कि जो टेस्टिकल्स होते हैं हमारे, वहां पर इसका निर्माण होता है। shukra dhatu का जो मुख्य कार्य होता है आपको धैर्यवान बनाना।
सुख दुख से विचलित न होने देना। जिसके अंदर शुक्र की मात्रा बहुत अच्छी होती है, शुक्र अच्छी गुणवत्ता का होता है, वो व्यक्ति धैर्यवान होता है, वो सुख दुख जैसी समस्याओं से ज़्यादा भटकता नहीं है, ज़्यादा परेशान नहीं होता है, उसको उतना सुख दुख परेशान नहीं कर पाता है। वह शूरता और वीरता से भरा होता है। जो शुक्र का एक और नाम पाया जाता है वो होता है वीर्य। वीर्य जो वीरता वाला वीर्य है वो यहीं से लिया गया है। तो जिसके अंदर शुक्र की मात्रा बहुत अच्छी होती है, अच्छी क्वालिटी होती है, तो उतना ही शूरवीर और पराक्रमी भी माना जाता है। आपके अंदर हर्ष, उत्तेजना, उल्लास, खुशी, ऐसे जो भी भावनाएं होती हैं वो शुक्र के अधीन ही होती हैं। ये शरीर को धारण करता है, शरीर का पोषण करता है, शरीर की पुष्टि करता है। तो इस प्रकार से शरीर के साथ साथ शुक्र जो है मन के लिए भी बहुत अच्छा है, आपके मानसिक संतुलन के लिए भी बहुत अच्छा है। तो ये मन युक्त जो भावनाएं हैं उन सभी को भी यह कंट्रोल करता है। shukra dhatu जब क्षय होने लगे यानी आपके शरीर में घटने लगे तो Ayurveda उसके कुछ लक्षण बताता है। लक्षणों में सबसे पहला लक्षण होती है थकावट। छोटे छोटे कामों में ही आपको बहुत ज़्यादा थकान होने लगेगी, थोड़ा सा काम करेंगे बहुत ज़्यादा थक जाएंगे। साथ ही साथ शरीर घट जाएगा, शरीर टूट जाएगा, दुर्बलता आ जाएगी आपके अंदर, और आपका मुख इत्यादि सूखने लगेगा, बहुत ज़्यादा प्यास का लगना, अंग अंग में ऐसे मर्दन होगा, दर्द होगा कि मतलब आपको लगेगा कि बराबर हर एक अंग सुई की तरह चुभ रहा है और टूट रहा है। आपके अंदर नपुंसकता आ जाएगी, शरीर पीला सा पड़ जाएगा, पीलेपन पे आ जाएगा, जैसे जॉन्डिस इत्यादि पीलिया में या कामला में होता है, तो शरीर पीला पड़ जाएगा। लिंग इत्यादि में दर्द होने लगेगा, लिंग में जलन होने लगेगी, ऐसी समस्या आपको दिखाई पड़ेगी। फिर उसके बाद बात करें तो आपको जो डिस्चार्ज होगा बहुत लेट होगा, या कई बार डिस्चार्ज के अंदर ब्लीडिंग जैसी समस्या, खून के साथ आपका स्पर्म बाहर आएगा। तो इस तरह की समस्या जो आएगी वो शुक्र क्षीण होने की, यानी कि शरीर में shukra dhatu बहुत कम हो गई। shukra dhatu के कुछ बढ़ने के भी लक्षण बताए गए हैं जो कि जनरली आपको दिखाई नहीं देगा, क्योंकि आज के समय में shukra dhatu का बढ़ना, क्योंकि ये सातवीं धातु है, अंतिम धातु है, हर एक धातु की पुष्टि करते हुए ये पहुंचती है, प्लस में इसका बढ़ जाना इतना आसान नहीं है। हजारों लाखों या करोड़ों में से कोई एक आधा होगा जिसके साथ नेचुरली ऐसा होता होगा, बल्कि चाह कर भी जो लोग करना चाहते हैं shukra dhatu इतनी नहीं बढ़ती है, परंतु फिर भी बढ़ जाए तो उसके कुछ लक्षण ऐसे बताए गए हैं कि आपको संभोग की उत्तेजना बहुत ज़्यादा पैदा होगी, साथ ही साथ अंग अंग का टूटना। तो कुछ इस प्रकार के लक्षण shukra dhatu के बढ़ जाने के Ayurveda के अंदर वर्णित किए गए हैं। तो ये था shukra dhatu के बारे में, यानी अंतिम धातु के बारे में। फिर इन सभी धातुओं का जो सार होता है वो होता है ओज। shukra dhatu इत्यादि सबका सार जो होता है ओज होता है। तो अंतिम धातु जब आपकी बिल्कुल अच्छी बन जाएगी उसके बाद ओज का निर्माण होता है, और ओज ही शरीर का धारण करता है, शरीर का प्राण होता है। तो ओज होगा आपके शरीर में तो ही आप जिंदा हैं, ओज के खत्म होते ही आपकी बिल्कुल मृत्यु हो जाएगी। तो इसी तरह से अंतिम धातु की पुष्टि करते हुए हमें रहना चाहिए, क्योंकि तभी जाके ओज का निर्माण होता है और हमारा शरीर अच्छे से चल पाता है। तो इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक और स्वास्थ्यवर्धक जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच जाए। आज के लिए विदा लेते हैं, सादर प्रणाम।